नमस्कार दोस्तों, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग विश्व में सबसे बड़ा, छोटा और लंबा कौन-कौन है, इसी टॉपिक पर आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों आप कोई भी एग्जाम्स का तैयारी कर रहे हों, उस एग्जाम्स में आपको इस वीडियो से सवाल देखने को मिलेगा, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए हम लोग बिना देरी किए हुए डायरेक्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वो है आपको नील नदी। कौन सी है दोस्तों? तो नील नदी है, जो कि आपको अफ्रीका महाद्वीप में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे चौड़ी नदी कौन सी है, तो वो है आपको अमेजन। कौन सी है दोस्तों? तो अमेजन है, जो कि आपको ब्राजील दक्षिण अमेरिका में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में छोटी नदी कौन सी है? विश्व में सबसे छोटी नदी कौन सी है? तो वो है आपको डी नदी। कौन सी है दोस्तों? तो डी नदी है, जो कि आपको संयुक्त राज्य अमेरिका में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो वो है आपको मेडीरा। कौन सी है दोस्तों? तो मेडीरा है, जो कि आपको अमेजन की है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे लंबी तट रेखा किसकी है? तो वो है आपको कनाडा की। विश्व में सबसे लंबी तट रेखा किसकी है? तो वो है आपको कनाडा की। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो वो है आपको राइन नदी। कौन सी है दोस्तों? तो राइन नदी है, जो कि आपको जर्मनी में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ी झील कौन सी है? विश्व में सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो वो है आपको कैस्पियन सागर झील। कौन सी है दोस्तों? तो कैस्पियन सागर झील है, जो कि आपको रूस में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे गहरी झील कौन सी है? तो वो है आपको बैकाल झील। विश्व में सबसे गहरी झील कौन सी है? तो वो है आपको बैकाल झील है, जो कि आपको साइबेरिया रूस में है। कहाँ पर है दोस्तों? तो साइबेरिया रूस में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में ताजे जल की झील कौन सी है? विश्व में ताजे जल की झील कौन सी है दोस्तों? तो सुपीरियर झील है। कौन है दोस्तों? तो सुपीरियर झील है, जो कि आपको अमेरिका में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में बड़ी खारे जल की झील कौन सी है? तो वो है आपको कैस्पियन सागर झील। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में बड़ी खारे जल की झील कौन सी है? तो वो है आपको कैस्पियन सागर झील। दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में झील के अंदर झील कौन सी है? तो वो है आपको मेनोटू झील। कौन सी है दोस्तों? तो मेनेटू झील है जो कि आपको कनाडा की है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? तो वो है आपको टिटिकाका झील। कौन सी झील है दोस्तों? तो टिटिकाका झील है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पृथ्वी पर सबसे निचला बिंदु या झील कौन सा है? विश्व में पृथ्वी पर सबसे निचला बिंदु या झील कौन सी है? तो वो है आपको मृत सागर झील। कौन सी है दोस्तों? तो मृत सागर झील है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में महासागर में सबसे निचला बिंदु कौन सी है? तो वो है आपको मरियाना ट्रेंच। कौन है दोस्तों? तो मरियाना ट्रेंच है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप है। कौन है दोस्तों? तो एशिया महाद्वीप है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो वो है आपको ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। कौन सा है दोस्तों? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा या गहरा महासागर कौन सा है? तो वो है आपको प्रशांत महासागर। कौन है दोस्तों? तो प्रशांत महासागर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो वो है आपको अंटार्कटिक महासागर। कौन है दोस्तों? तो अंटार्कटिक महासागर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो वो है आपको दक्षिणी चीन सागर। विश्व में सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो वो है आपको दक्षिणी चीन सागर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे विशाल उपसागर कौन सा है? तो आपको हडसन उपसागर है। कौन है दोस्तों? तो हडसन उपसागर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो न्यूयॉर्क बंदरगाह है। कौन है दोस्तों? तो न्यूयॉर्क बंदरगाह जो कि आपको संयुक्त राज्य अमेरिका की है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल में कौन सा है? तो वो है आपको रूस। विश्व में सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल में कौन है? तो वो है आपको रूस, जो कि यूरोप महाद्वीप में आता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि vishva mein chhota देश कौन सा है क्षेत्रफल में? तो वो है आपको वेटिकन सिटी। कौन सा देश है दोस्तों? तो वेटिकन सिटी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि vishva mein bada देश कौन सा है जनसंख्या में? तो वो है आपको चीन। कौन सा देश है दोस्तों? तो चीन है, जो कि आपको एशिया महाद्वीप में आता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में छोटा देश जनसंख्या में कौन है? तो वो है आपको वेटिकन सिटी। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे लंबी सीमा वाला देश कौन सा है? तो वो है आपको कनाडा। कौन सी देश है दोस्तों? तो कनाडा है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे छोटी सीमा वाला देश कौन सा है? तो वो है आपको जिब्राल्टर। कौन सा देश है दोस्तों? तो जिब्राल्टर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सर्वाधिक सीमाओं वाला देश कौन सा है? तो वो है आपको चीन। कौन सा देश है दोस्तों? तो चीन है, जो कि तेरह देशों से सीमा साझा करता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ग्रीनलैंड है। कौन है दोस्तों? तो ग्रीनलैंड। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? तो वो है आपको मेडागास्कर। विश्व में सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? तो वो है आपको मेडागास्कर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? विश्व में सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो इंडोनेशिया द्वीप समूह है। कौन है दोस्तों? तो इंडोनेशिया द्वीप समूह है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो वो है आपको अरब प्रायद्वीप। कौन है दोस्तों? तो अरब प्रायद्वीप है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? तो माजुली नदी द्वीप है। कौन है दोस्तों? तो माजुली नदी द्वीप। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे छोटा नदी द्वीप कौन सा है? तो वो है आपको उमानंदा नदी द्वीप। कौन है दोस्तों? तो उमानंदा नदी द्वीप है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा डेल्टा कौन सी है? तो सुंदरवन डेल्टा है। विश्व में सबसे बड़ा डेल्टा कौन सी है? तो वो है आपको सुंदरवन डेल्टा, जो कि आपको भारत में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे ऊंचा बांध कौन सी है? तो रोंगुस्की बांध है। कौन है दोस्तों? रोगुंस्की बांध, जो कि आपको तजाकिस्तान में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में ऊंचा पर्वत शिखर कौन सी है? विश्व में सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सी है? तो माउंट एवरेस्ट है, जो कि आपको नेपाल में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? तो एंडीज पर्वतमाला है। कौन है दोस्तों? तो एंडीज पर्वतमाला जो कि आपको दक्षिण अमेरिका में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे ऊंची पर्वतमाला कौन सी है? तो वो है आपको हिमालय। कौन है दोस्तों? तो हिमालय है जो कि आपको एशिया में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में चौड़ी जलप्रपात कौन सी है? तो खोन जलप्रपात है। कौन है दोस्तों? तो खोन जलप्रपात। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे ऊंची जलप्रपात कौन सी है? विश्व में सबसे ऊंची या ऊंचा जलप्रपात कौन सी है? तो एंजिल जलप्रपात है। कौन है दोस्तों? तो एंजिल जलप्रपात जो कि आपको वेनेजुएला में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे लंबा जल डमरू मध्य कौन सी है? तो वो आपको है ततास्की। कौन है दोस्तों? तो ततास्की हैं। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे लंबा जल डमरू मध्य कौन सा है? तो वो है आपको ततास्की। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे चौड़ा जल डमरू मध्य कौन सा है? तो वो है आपको डेविस। कौन सी है दोस्तों? तो डेविस है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सी है? तो वो है आपको सहारा रेगिस्तान। कौन है दोस्तों? तो सहारा रेगिस्तान है जो कि आपको उत्तरी अफ्रीका में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सी है? विश्व में एशिया का बड़ा रेगिस्तान कौन सी है? तो वो है आपको गोबी रेगिस्तान जो कि आपको मंगोलिया में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ा या लंबा नहर कौन सा है? तो वो है आपको स्वेज नहर। कौन है दोस्तों? तो स्वेज नहर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे व्यस्त नहर कौन सी है? तो कील नहर है। विश्व में सबसे व्यस्त नहर कौन सी है? तो वो है आपको कील नहर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ी रेल सुरंग कौन सी है? तो वो है आपको गोटहार्ड रेल सुरंग। कौन है दोस्तों? तो गोटहार्ड रेल सुरंग है जो कि आपको स्विट्जरलैंड में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे बड़ी सड़क सुरंग कौन सी है? तो वो है आपको लैरडल सड़क सुरंग। कौन है दोस्तों? तो लैरडल सड़क सुरंग है जो कि आपको नॉर्वे में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि vishva mein bada हवाई अड्डा कौन सी है? तो किंग फहाद हवाई अड्डा है। कौन है दोस्तों? तो किंग फहाद हवाई अड्डा जो कि आपको सऊदी अरब में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे ऊंचा पठार कौन सी है? तो वो है आपको पामीर का पठार। कौन है दोस्तों? तो पामीर का पठार है जो कि आपको तिब्बत में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? तो वो है आपको बुर्ज खलीफा। विश्व में सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? तो वो है आपको बुर्ज खलीफा जो कि आपको दुबई में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में सबसे विशाल मंदिर कौन सी है? तो अंकोर वाट की मंदिर है। कौन है दोस्तों? अंकोर वाट की मंदिर जो कि आपको कंबोडिया में है। ओके दोस्तों, आज का वीडियो में इतना ही सवाल रहा।